मुक्तार की मौत जुरी एक और में ईखाना है खबर ये है कि वो टीवी पर या मोबाइल पर पिता का चेहरा देखने की मिन्नते करता रहा, वो हाई सिक्योरिटी जेल में पूरी राट टहलता रहा, बेचैन रहा, रोता रहा, बड़ी अपडेट ही आ रही है कि मुक्तारम साली की मौत की खबर सुनते ही, बेटा परिशान ह अब बास अंसारी जेल में पूरी राट सो नहीं पाया, खबर ये है कि वो टीवी पर ही सही, या फिर मोबाइल पर किसी भी माध्यम से पिता का आखरी बार चेहरा देखने की मिन्नत करता रहा, हाई सिक्योरिटी जेल में पूरी राट टहलता रहा, रोता रहा, बेचैन दि मुकतार का बेटा अबास अंसारी भी अपने पिता के अंतिम शपर में शामिल नहीं हो पाया, वो कासगन जेल में बंद है और उसे पैरोल नहीं मिल पाई है आतंग का पर्यार रहा गैंक्टर नेता मुक्तार अंसारी की मौत के साथ ही अपराद के एक युग और राजनीती के साथ उसके गड़ जोड के एक अध्याय कान्त हो गया है उस पर हत्या से लेकर जबन वसूली तक के 65 मामने दर्ज थे देखें एक माफिया जिसका 40 साल चला सामराज्य एक बाहुबली जिसका 20 साल का सियासी सफर एक अपराधी जिसका सियासी गड़ रहा मौँ एक डॉन जिसका पुरवांचल के कई लोग सभा सीटों पर दबदबा वो था मुखतार अंसारी उसकी साथ साल पहले हुई उल्टी गिनती शुरूर 25 साल की उम्र में पहली F.I.R कभी क्रिकेट की दुनिया का ओल्राउंडर रहा मुखतार अंसारी असी के दशक में साधू मकनू गिरोह में शामिल हो गया साल 1988 में पहली बार क्राइम की दुनिया में मुखतार का नाम आया आरोप था मंडी परिशत की ठेकेदारी को लेकर लोकल ठेकेदार सचीदानंद राई की हग क्या का इसी दौरान पुलिस कॉंस्टेबल राजिंद्र सिंग की हग द्या बनारस में कर दी गई इसमें भी मुखतार का ही नाम सामने आया 33 साल की उम्र में पहली बार ML बना 90 के दशक में मुखतार अंसारी ने राजनीती में कदम रखा साल 1996 में मुखतार अंसारी पहली बार विधान सभा पहुँचा राजनीती में मुखतार का रुत्वा इसी से समझा जा सकता है कि अपने 26 साल के राजनीतिक जीवन में मुखतार अंसारी को सिर्फ एक बार ही हार का सामना करना पड़ा और वो था 1994 का खाजीपुर उपजनाव मुखतार अंसारी ने पाँच बार विधान सभा का चुनाव जीता था मुखतार को मिला था राजनीतिक संरक्षन मुखतार पर एक्शन लेने से बचती थी पुलिस एक्शन लेने वाले अधिकारियों का होता था ट्रांसफर मुखतार को मिले राजनीतिक संरक्षन की कवाही देते हैं 1991 बैच किये PCS अधिकारी शैलेंदर सिंग जिन्होंने 2004 में UPSTF के DSP रहते हुए एक मामले में मुखतार अंसारी के खलाफ पोटा के तहट केस दर्ज करने की सिफारिश सरकार को भेजी थी शैलेंदर सिंग दावा करते हैं कि राजनेतिक काणों की वज़े से ततकलिन सरकार की ओर से मुखतार पर से मुकदमा हटाने का दावाव बनाया गया जिसके बाद बुल्हे स्टीफा तक दिना पड़ा का ट्रांसपर और अंत में ऐसा मौहल बनाया गया कि मुझे भी रिजाइन करना पड़ा पंदर दिन बाद दिन 2017 से योगी सरकार के रिडार पर था माफिया मुखतार लंबे वक्त तक मुखतार अंसारी पर समाजवादी पार्टी और भोजन समाजवादी का संरक्षन रहा जेल में रहते हुए 2017 में आखरी बार मुखतार अंसारी ने विधान सभा चुनाव जीता 2017 में उत्तरपदेश की कमान योगी आदितिनात को दी गई और उसके बाद से ही उसके जर्म के सामराजव के पुरे दिन शुरू हो गए योगी सरकार की अपराद के खिलाफ जीरो टोलरेंस की नीती का ही असर था कि मुखतार अंसारी पंजाब की रोपर जेल में जा चिपा और वहां से यूपी आने को तयार नहीं था मुखतार को यूपी लाने के लिए योगी सरकार को सुप्रीम कोर्ट तक जाना पड़ा एक तरफ मुखतार अंसारी के खिलाफ दर्ज मुकदमों की कोर्ट में प्रभावी पैर्वी शुरू ही तो दूसरी तरफ मापिया के जर्म के सामराजी को द्वस्त करने पर अक्शन शुरू हुआ इसके बाद यूपी में बुल्डोजर की गरजना सुनाई देने लगी मुखतार के गैंग के 292 सहयोगियों के खिलाफ भी ताबर तोड अक्शन हुआ 160 मुकद में भी दर्ज किये गए इनमें से 186 सहयोगियों को पुलिस गिरफतार कर जेल तक भेच चुकी है वही पाँच शूटर पुलिस एंकाउंटर में मारे जा चुके हैं योगी सरकार में मुखतार अंसारी के खरीब 2100 से भी जादा अवैद कारुबार बंद कराई जा चुके हैं सरकार के इस जबरदस्ट अक्शन में मुखतार अंसारी से संबंधित 605 करोड रुपई की संपत्ती जब की जा चुकी है मुखतार अंसारी की मौत पर अब तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं यूपी पुलिस के बुर्व अधिकारी मौत पर उठ रहे सवालों को बेबुनियाद बता रहे हैं कभी आप राद का पर्याय रहे मुखतार अंसारी की जेल में हुई मौत के बाद पुर्वांचल में जरायम की दुनिया का काला अध्याय हमेशा के लिए बंध हो गया जर अबड़ पहसा वार्वार्व नान्स काध्या हमें यूप स्थे कर फ्रिछैacts sür Comput Memorial everybody M pasa U where we celebrate extraordinary talents and that brings stories to life कर दो कि कि दो कि दोर्जाओ को वुटी कि अथा दो करें प्रथाम। प्रणिजा कि अप्रप्स कर दो कि अभी अट्रीज। दो और जा दो कि अच्छी दिटाएंगे प्रथे और अध्यन्स आदे बाउलताही में आप देख रहे हैं यूजएटी इंडिया क्यारो जोए फिर में शॉर्ट सर्किट होगे शान्ता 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 नो चान्स घर में फिनोलेक्स के वायर्स ही नहीं MCBs भी लगे हुए है तो ये दूब आप एंट्री स्मोकिंगली होट होगे तब ही तो ये वायर्स बनेगी नो स्ट्रेस, सिनोलेक्स झालेक्स